प्रणाम दोस्तों, मैं आरोही आप सभी का दिल से वेलकम करती हूँ। उम्मीद करती हूँ आप सभी सेफ होंगे एंड पॉजिटिव होंगे। आज की चैनलिंग नहीं है, आज की ये सोचो कि एक तरह से पूर्ण रूप से भविष्यवाणी है, पूर्ण रूप से एक आप सबके लिए मैसेज है एंड आप सबके लिए एक ऐसी खुशखबरी है जिसका आप सभी को बहुत टाइम से, हम यहाँ टाइम को ना कह कर के हम कहेंगे कि बहुत जन्मों से इंतज़ार है। वो समय, वो घड़ी, वो पल अब आ चुकी है। यानी कि फेमिनिन एंड मैस्कुलिन की जो एनर्जी है, मैं यहाँ पे सिर्फ एनर्जी की बात करने आई हूँ। मुझे नहीं पता है कि आज की चैनलिंग कितनों के साथ में रेजोनेट हो और कितनों के साथ में ना हो, ये मैं नहीं कह सकती। लेकिन आज की जो चैनलिंग है, आज की जो एनर्जी मुझे डिवाइन की तरफ से मैसेजेस मिले हैं, समथिंग बहुत डिफरेंट हैं। और उसको जब मैंने अ, अ, जिस चैनलिंग को मैंने पाया, उसको पाने के बाद जो मेरे अंदर जो फील मैंने किया एंड जो मैंने पाया और कॉन्फिडेंस पाया मैंने, और मेरे अंदर जो उस अद्भुत एनर्जी को मैंने अ, जाना, फील किया, उसे मैं एक्सप्लेन नहीं कर पा रही हूँ। मेरे पास शायद शब्द कम पड़ जाएं क्योंकि मेरे पास उस शक्ति को, उस एनर्जी को डिफाइन करने के लिए शब्द कोश नहीं है, या फिर इस दुनिया में वो शब्द नहीं बने हैं जिसको मैं पूरी तरह से एक्सप्लेन कर पाऊँ। तो मैं ये उम्मीद कर सकती हूँ कि मेरी इस फीलिंग को और मेरी इस एनर्जी को एंड इस चैनलिंग को आप सब लोग अच्छे से समझ पाएँ या आप लोगों तक ये एनर्जी कनेक्ट होकर के आपको आंसर कर पाए। सबसे पहले मैं यहाँ ये बात करने वाली हूँ कि जहाँ पे फेमिनिन हो या मैस्कुलिन हो या star seed twin flame, twin flame में हो, डज नॉट मैटर कि कौन है, लेकिन आज की जो चैनलिंग है और जो होन-, होने वाला है, यानी कि एक तरह से ये मुझे मदर अर्थ से चैनलिंग हुई है और जिसे मैं अ, बोलने से पहले पता नहीं क्यों मैं इतना अ, रुक रही है, मेरे शब्द इतना रुक रहे हैं, क्योंकि वो इतनी पावरफुल एनर्जी है, इतनी पावरफुल चैनलिंग है कि उसे बयां करने से पहले मुझे खुद अजीब सा फील हो रहा है। और ये फीलिंग बुरी नहीं है, ये फुल फीलिंग जो है ना, एक ऐसा है कि एक होता है ना कि इतने टाइम के बाद में कुछ अच्छा हो तो उसे भी एक्सप्लेन नहीं किया जा सकता, क्योंकि लाइफ में इतने सारे सरकम सिस्टम देखे हुए होते हैं, इतनी सारी डिफ़िकल्टी से गुजरे हुए होते हैं, जब वो चीज़ हमारे जीवन में आ रही होती है, घट रही होती है, तो उसे भी हम एक सरप्राइज़ के रूप में देखते हैं, एक, एक अचंभित हो जाते हैं। इसी तरह से मैं उसे इस टाइम फील कर पा रही हूँ। लेकिन अ, मैं फिर भी कोशिश करती हूँ कि मैं इस चैनलिंग को पूरी तरह से आपको एक्सप्लेन कर पाऊँ। बाय द वे रह जाता है तो मैं नेक्स्ट चैनलिंग में उसे कवर करूँगी। तो आज के लिए ये है कि अभी तक आपने जाना बैलेंस को, अभी तक आपने जाना सोल मर्जिंग को, अभी तक आपने जाना यूनियन को और रीयूनियन को, ये सारी चीज़ें अभी तक आपने जानी हैं। लेकिन अब समय है, अभी तक आपने जाना, सीखा, समझा, पढ़ा, सर्च किया या एक्सपीरियंस किया, वो सब कुछ नॉलेज अब आपकी रखी रहने वाली है। रखी रहने से इन द सेंस कि वो बिल्कुल एक तरह से टेम्परेरी आपको फील होगी, बिकॉज़ अब जो घट रहा है, अब जो होने वाला है, एक ऐसा यूनियन है, एक ऐसा मिलन है, एक ऐसी एनर्जी का कन्वर्सेशन है, एक ऐसी एनर्जी का कनेक्शन क्रिएट हो रहा है कि जिसे डिफाइन करना, जिसे एक्सप्लेन करना, मतलब समझो कि अपने आप को गाली देना है, अपने आप को आ, मतलब उस चीज़ को वो करना है। क्योंकि ये जो एनर्जी है, यानी कि ये जो कनेक्शन क्रिएट हो रहा है ट्विन फ्लेम का, मैं सच में फिर से रिपीट कर रही हूँ, मुझे नहीं पता कि ये रेजोनेट कितनों के साथ में होगा या नहीं भी होगा, मुझे नहीं पता। समथिंग ये एनर्जी जो मुझे मिली है, सच में मैं खुद भी इस एनर्जी से हैरान हूँ, क्योंकि ये जो जो आ, जो हम कहते हैं ना शिव शक्ति, आप सबने सुना है शिव शक्ति, तो ये शिव शक्ति की जो एनर्जी है ये मर्ज हो रही है। मर्ज इन द सेंस कि अब तक आपने सोल लेवल पे फील किया, अब तक आपने थ्री डी लाइफ में भी बहुत कम फील किया इस चीज़ को, लेकिन ये जो फीलिंग होगी, ये जो कनेक्शन होगा, ये जो ये जो अर्धनारीश्वर वाली एनर्जी यानी जॉइंट होगी या मिलेगी, ये किस तरह से मिलने वाली है मुझे नहीं पता है। डज नॉट मैटर कि मैं मैं कैसे इस चीज़ को एक्सप्लेन करूं, क्योंकि जो मैंने चैनलिंग में देखा है वो जो इस तरह से दो एनर्जी एक साथ में आई हैं और दोनों एक साथ में आकर के एकदम से विस्फोट हुआ है। विस्फोट इन द सेंस कि चारों तरफ लाइट हो गई है, चारों तरफ खुशियाँ हो गई हैं, चारों तरफ एक नई ऊर्जा का जन्म हो गया है, एक नई दुनिया का, एक नए प्लानेट का जन्म हो गया है। इस तरह से दो स्ट्रॉन्ग पावरफुल एनर्जी जुड़ रही हैं, यानी कि ऐसे इस तरह से वो मिलेंगी कि उनका जैसे मिलना होगा तो जैसे कि वो एक नया प्लेट यानी कि प्लानेट बना रही हैं, एक नया अर्थ को जन्म दे रही हैं, एक नई ऊर्जा को जन्म दे रही हैं, एक नए नए आगाज़ को जन्म दे रही हैं। और मुझे नहीं पता सच में कि ये <laughs> जो इतनी पावरफुल और इतनी प्योर एनर्जी के साथ में रेजोनेट होने वाली है, क्योंकि ये जो यूनियन है, ये यूनियन हम सब की सोच से, हम सब की समझ से परे होगा और ये बहुत मतलब इमीडिएटली घटेगा। यानी कि बेशक आपके जीवन में कुछ भी चल रहा है, हो सकता है आप सेपरेशन में हो, हो सकता है आपकी बात नहीं हो रही हो, हो सकता है आपने डिसीजंस ले लिए हों, बहुत कुछ कर लिया हो, लेकिन ये इंसाइट मतलब ये जो इंसाइट की एनर्जी हम कह सकते हैं, या फिर ये जो यूनियन है, ये यूनियन जो घटने वाला है, ये बड़े पैमाने पे घटेगा। यानी कि ये छोटा मोटा यूनियन नहीं है कि जैसे कि टेम्परेरी मिले और बिछड़ गए और मिले और फिर बिछड़ गए थोड़ी टाइम के लिए और फिर मिल गए और फिर बिछड़ गए। ये है एक परमानेंटली परमानेंटली यूनियन। यानी कि ये जो यूनियन आ रहा है, ये जो दो एनर्जी आ रही हैं, मैं यहाँ पे दो एनर्जी को इंडिकेट कर रही हूँ, लेकिन मुझे नहीं पता कितनी एनर्जी आने वाली हैं। सिर्फ मैं यहाँ पे आपको एक्सप्लेन करने के लिए दो चीज़ों को इंडिकेट कर रही हूँ या दो एनर्जियों को इंडिकेट कर रही हूँ। जैसे ये दो एनर्जी एक दूसरे के कॉन्टैक्ट में आ रही हैं, बहुत बड़ी ऊर्जा का जन्म हो रहा है, बहुत बड़ी पावरफुल चेतना का जन्म हो रहा है। एक ऐसी चेतना, एक ऐसा अवेयरनेस, एक ऐसा ज्ञान होगा जो इस अर्थ के लिए, राइट now इस अर्थ के लिए जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। यानी कि इस अर्थ को पूरी तरह से बदलने में, पूरी तरह से जो लोगों की एनर्जी है, इंसानों की एनर्जी है, जीवों की एनर्जी है, नेचर की एनर्जी है, सबके कॉन्शियसनेस में चेंजेस देखने को मिलेगा। जब ये यूनियन घट रहा होगा, जब ये दो सोल एक दूसरे से मिल रही होंगी, एक दूसरे के कांटेक्ट में आ रही होंगी, प्रॉपर यूनियन में ढल रही होंगी, प्रॉपर एक दो दो बॉडीज़ या दो सोल एक कंबाइंड हो रही होंगी। लाइक जैसे आपने शिवलिंग को देखा है, शिवलिंग शिव और शक्ति का प्रतीक है, तो इसी तरह से दो एनर्जी एक दूसरे से कनेक्ट हो करके एक नई एनर्जी को जन्म देंगी। जैसे कि जब दो शिवलिंग किस तरह से बना है कि शिव और शक्ति के दोनों के पार्ट से बना है, दोनों के प्राइवेट पार्ट को कनेक्ट करके एक नया आकार मिला, एक नया रूप मिला, जिसे हमने शिवलिंग का नाम दिया है। इसी तरह से जब दो एनर्जीज आपस में मिलेंगी तो एक नया आकार देंगी, एक नया जन्म देंगी, एक नया प्रतिरूप देंगी। और वो क्या देंगी, क्या प्रतिरूप होगा, क्या चेंजेस आएगा, क्या नहीं आएगा, किस एनर्जी को जन्म मिलेगा, किसको नहीं मिलेगा, ये मुझे नहीं पता है। सीरियसली अभी मुझे कुछ नहीं पता है, लेकिन जितना मुझे बताया गया है उतना मैं आपको बता रही हूँ कि ये जो यूनियन होगा बहुत डिफरेंट लेवल पे घटने वाला है। और ये इतना और बता देती हूँ, ये उन लोगों के साथ में कम शायद रेजोनेट होगी जो अभी भी थोड़ा सा डाउन एनर्जी में चल रहे हैं, क्योंकि ये जो होगी एनर्जी घट घटेगी वो उन लोगों के साथ में घटने वाली है जो अभी रिसेंटली जिनकी एनर्जी चल रही है। किस तरह से कि जो अपने आप में परिपूर्ण फील कर रहे हैं, अपने आप में प्रॉपर बैलेंस को फील कर रहे हैं, अपने आप में अपनी सोल को, जो अपनी काउंटर पार्ट सोल है उसे अपने आप में पल पल, हर घड़ी हर पल उसे फील कर रहे हैं, अपनी सांसों में, अपनी एनर्जी में, अपने अपने बॉडी के हर एक पार्ट में, हर एक मोमेंट में आप उस एनर्जी को फील कर पा रहे हैं, उसका सेंस फील कर पा रहे हैं, उसकी मौजूदगी फील कर पा रहे हैं और आप अपने आप में प्रॉपर डीप लेवल पे कनेक्ट हो चुके हैं। उन लोगों के साथ में ये यूनियन घटित होने वाला है।
और ये यूनियन किस लेवल पे होगा, किस लेवल पे नहीं होगा, ये भी मुझे नहीं पता है, क्योंकि जितना मैं, मुझे बताया गया है उतना ही बता रही हूँ। लेकिन हाँ, आगे जैसे जैसे मुझे इसके बारे में गाइडेंस मिलेगा, इसके बारे में जो चैनलिंग दी जाएगी, मैं डेफिनेटली आपको उसके बारे में शेयर करूँगी। लेकिन अभी के लिए मैं जो आपको एक अलर्ट मैसेज दे रही हूँ, वो ये कह रही हूँ कि जितना हो सके अपने कॉन्शियसनेस को एक्टिवेट रखो, अपने आप को एक्टिवेट रखो, अपनी बॉडी के प्रति अवेयर हो जाओ, अपनी सोल के प्रति अवेयर हो जाओ एंड अपने माइंड को, अपने थॉट को बिल्कुल क्लीन एंड एंड क्लियर रखो। उसे बिल्कुल भी डाउट में या उसे लो वाइब्रेशन में मत जाने दो, because ये जो महामिलन घटने वाला है, मुझे नहीं पता कितनों के साथ में घटेगा, लेकिन ये घटने वाला है। तो बहुत बहुत बधाई हो इस इस बड़ी एनर्जी को, यानी कि जो एक बड़ी एनर्जी, एक बड़े प्लेटफॉर्म पर ये एनर्जी यूनियन में जाने वाली है। एक प्लेटफॉर्म पे यानी यूनियन में आने के बाद यूनियन को जो लोग अचीव कर रहे हैं, अचीव करेंगे आने वाले दो से चार दिन में, जो अचीव करेंगे इस यूनियन को, और उसके बाद जो आप अर्थ में चेंजेस देखोगे, डेफिनेटली समझ जाना कि डेफिनेटली किसी का अब मतलब आने वाला जो समय होगा ना, हर दिन आप हर दिन की एनर्जी में चेंजेस देखेंगे, हर दिन आप नेचर में चेंजेस देखेंगे और आपको पता भी चलेगा कि डेफिनेटली किसी का यूनियन आज या कल, मतलब बहुत सारी सोल हैं तो ज़रूरी नहीं सभी का एक साथ हो, किसी का जल्दी, किसी का थोड़ा सा लेट में, किसी का मिड में, ऐसा होने वाला है। तो हर दिन आपको चेंजेस दिखेगा, हर दिन आपको नेचर में बदलाव दिखेगा और ये जो बदलाव होगा इतना अमेजिंग बदलाव होगा, चारों तरफ आपको लव्स वाली वाइब्रेशंस फील होंगी। सभी के, यानी सभी मानव जाति, सभी पशु जाति, सभी नेचर्स में आपको एक कॉन्शियसनेस लेवल पे आप जब कनेक्ट होंगे उनसे तो देख पाएंगे कि बहुत पीस एंड सुकून आप उनके चेतना में देखेंगे। जो भी अब तक जो सोल बहुत ज़्यादा परेशान हो रही थी, बावली हो रही थी, या धन के पीछे भाग रही थी, या किसी कैरियर के पीछे भाग रही थी, या किसी और चीज़ में भाग रही थी, उनकी एनर्जी में, उनकी कॉन्शियसनेस में आप अब ठहराव देखोगे, उनके भी अंदर आप सोल की एक्टिवेशन देखोगे, सोल की जागृति देखोगे, उनके अंदर एक अवेयरनेस के लेवल को देखोगे, यानी कि चारों तरफ से एनर्जी हाई होने वाली है। एंड इस मदर अर्थ की एनर्जी इतनी हाई वाइब्रेशन में रहेगी कि आपको नेचर में एंड इन्वायरमेंट में आपको चेंजेस दिखेंगे। प्रकृति में बदलाव, जैसे कि बारिश, बहुत अच्छे से बारिश आप देखेंगे, बहुत अच्छे से एक ग्रोथ आप देखेंगे सबके जीवन में एंड मदर अर्थ में। और बहुत ही अगर, अगर आप थोड़े से दिनों में देखोगे कि आकाश के नीचे तो आपके अं-, आपको देख पाओगे कि चाँद और आकाश में एक डिफरेंट लाइट को देखोगे, एक डिफरेंट चमक आपको दिखाई देगी। जो रात्रि में आसमान काला दिखाई देता है, सिर्फ तारे ही टिमटिमाते हैं, लेकिन उन आसमान में भी आप एक अजीब सी अलौकिक रोशनी को फील कर पाएंगे जब ये यूनियन घट रहे होंगे। अगर ये चेंजेस आप देखेंगे तो डेफिनेटली समझ जाइएगा कि किसी ना किसी का लेवल पे यूनियन घट रहा है और उस टाइम आपको क्या करना है, thank you करना है एंड अपने आप को भी उस लेवल पर ले लेके जाने के लिए अपने कॉन्शियसनेस में इस चीज़ को रिसीव करना है। जब भी आप कहीं भी पॉजिटिव साइंस देखना शुरू करें, पॉजिटिविटी को आपके अंदर या आपके आसपास के अंदर आपको फील हो तो समझ जाना कि आपके बहुत बड़े एरिए के बीच में कोई ऐसी सोल है जिसका यूनियन अचीव हुआ है, जिसका ये महामिलन हुआ है और जिसमें जहाँ जहाँ की जो जिस जिस जगह पे जो सोल हैं ट्विन फ्लेम, वो वहाँ वहाँ की जो ग्रोथ हो रही है उस ग्रोथ में हिस्सा आप भी होंगे। तो आप उस टाइम चाहो तो अपनी ये विश कंप्लीट कर सकते हो, अपने आप को उस, उस महाचेतना से कनेक्ट कर सकते हो। उस टाइम जब आपको लगे कि आसपास में पॉजिटिविटी है तो आप थोड़ी देर के लिए मेडिटेशन में जाके उस कॉन्शियसनेस पे जा कर के आप उन सोल से कांटेक्ट कर सकते हैं, उन यूनियन जिनका हुआ है, आपको नहीं पता है कि किसका हुआ है लेकिन आपका सोल जानता है, तो आप अपने आप को अलाउ कर सकते हैं उस कॉन्शियसनेस से जुड़ने के लिए, उस चेतना से जुड़ने के लिए एंड उनके साथ में आप thank you and prayer करके आप अपनी सोल में वो यूनियन को भी अचीव कर सकते हैं। तो ये है आज की Maha Channeling. I hope आपके साथ में सम रेजोनेट हुई हो एंड मैं ये चाहती हूँ कि सबके साथ में रेजोनेट हो और सबका यूनियन हो, क्योंकि जितना सबका रियूनियन I mean सबका जितना महामिलन है और यूनियन होगा उतना ही हमारी अर्थ में पॉजिटिविटी एंड बैलेंस को क्रिएट हो पाएंगे एंड हमारी जो धरा है ये हमारी फिर से एक नया जन्म लेने के लिए रेडी हो जाएगी। फिर से जो जितना उसने अपनी पावर को खोया है, जितना उसने अपने अनबैलेंसेस को देखा है अर्थ ने, उतना ही उस बैलेंस को फिर से रिसीव कर पाएगी। तो इसके लिए रेडी हो जाइए, अपने आप को रेडी रखिए, अपने कॉन्शियसनेस को रेडी रखिए। और नेक्स्ट वीडियो मेरी जो होगी कॉन्शियसनेस को कैसे हमें, यानी कि अपने कॉन्शियसनेस को कैसे एक्टिवेट करना है और साथ में हमें कैसे दूसरों से कनेक्ट होना है, ये भी मैं आपको बताने वाली हूँ। तो ये नेक्स्ट वीडियो रहेगी, उसका आपको इंतज़ार करना होगा ताकि आप इस चेतना से, इस महा एनर्जी से कनेक्ट हो पाएँ जो कि अब शुरू हो चुकी है। तो इसी के साथ में मैं विराम लेती हूँ अपने शब्दों में एंड uh, कोई भी गलती रही हो तो माफ़ी चाहूँगी क्योंकि ये चैनलिंग बहुत ही डिफरेंट थी। आई I don't know मैं कैसे इसे एक्सप्लेन कर पाई हूँ, लेकिन जो कुछ अभी रह भी गया है तो वो नेक्स्ट वीडियो में मैं कवर करूँगी। लेकिन इस बात को अपने दिमाग से मत निकालना, इसे सोल पे सुनना और सोल लेवल पे इस चीज़ को धारण करना ताकि इस चीज़ के सारी चीज़ को, सारी इन्फॉर्मेशन को आप तक पहुँच पाए और आप उससे जुड़ पाएँ, ठीक है। तो इसी के साथ चलती हूँ, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए प्लीज़ अपना ध्यान रखिएगा, अपने आप को लो वाइब्रेशन से दूर रखिएगा, साथ में अपने साथ ऑलवेज कनेक्टेड रहिएगा। तो या इसी के साथ में चलती हूँ। अगर आपके साथ में रेजोनेट है एंड ये एनर्जी आपको कनेक्ट हो रही है तो लाइक करना मत भूलिएगा एंड कमेंट करना मत भूलिएगा। एंड सबसे बड़ी बात, आप सबके लिए दिल से बहुत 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 ग्रेटिट्यूड कि आप सब ने मुझे इतना प्यार दिया मेरे बर्थडे विश पे, इतना सारा सब लोगों ने मुझे विशिंग्स एंड बहुत सारी प्रेयर की हैं। उन सब के लिए मैं दिल से, अपनी आत्मा से, अपनी आत्मा की गहराई से, डीप लेवल पे आप सबका मैं शुक्रिया अदा करती हूँ। एंड आप सबके लिए डिवाइन से ब्लेसिंग्स काउंट करती हूँ, ब्लेसिंग्स मांगती हूँ कि आप सबकी इच्छाएं पूरी हों, आप सबके जीवन में बैलेंस आए, आप सबके जीवन में वो एक खुशी पूरी हो जिसकी आपको अभी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, ठीक है। और साथ में मैं इसी के साथ लीव करना चाहूँगी। रहा सब्सक्राइब करने का सवाल, तो आपके साथ में मेरी एनर्जी रेजोनेट होती है तो प्लीज़ मुझे लाइक कीजिएगा एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। इसी के साथ में बाय बाय। और एक बात और कहना चाहूँगी, जितना हो सके इस वीडियो को शेयर करना, जो अगर आप जानते हैं कि आपके आसपास में कोई ट्विन फ्लेम जर्नी में है तो जितना हो सके इस वीडियो को शेयर करना ताकि वो लोग भी इस एनर्जी से जुड़ करके अपने यूनियन को अचीव कर पाएँ। तो एक सोल पर्पस आप ये भी कर सकते हैं, ठीक है।